नमस्कार, स्वागत है आपका Bihari news में। मैं रतन सेन भारती। आज हम बात करेंगे बिहार में इस साल होने वाले पंचायत चुनाव को लेकर। बिहार में इस साल होने वाले पंचायत चुनाव पर लगा ग्रहण अब धीरे धीरे समाप्त हो रहा है। अब एक एक कर चुनाव को लेकर स्थिति साफ हो रही है। ऐसे में अब कहा जा रहा है कि बिहार में पंचायत चुनाव बहुत ही जल्द कराया जा सकता है। आपको बता दें कि पंद्रह जून से पहले पंचायत चुनाव कराकर सरकार का गठन किया जाना है। इसके लिए राज्य निर्वाचन आयोग के पास मात्र दो महीने का समय बचा है। आयोग को इस बचे हुए समय में अपनी बची हुई प्रक्रिया को पूरा कर लेना है। आपको बता दें कि पहले पंचायत चुनाव नौ चरण में कराने की बात कही गई थी, लेकिन अब इसे तीन से चार चरण में कराने की बात कही जा रही है। लंबे समय से EVM को लेकर चल रहा विवाद अब समाप्त हो गया है। EVM के मॉडल को लेकर भी अब स्थिति साफ हो गई है। दोनों आयोग की तरफ से अब EVM को लेकर सहमति बन गई है। ऐसे में अब कहा जा रहा है कि किसी भी तरह से पंद्रह जून से पहले चुनावी प्रक्रिया को पूरी कर ली जाए। ऐसे में अब राज्य निर्वाचन आयोग के पास एक ही विकल्प बचा है कि चुनाव की प्रक्रिया को कम कर दिया जाए, जिससे कि जितनी जल्दी हो सके चुनावी प्रक्रिया को संपन्न किया जा सके। यही वह कारण है जिसके तहत बताया जा रहा है कि बिहार में इस साल तीन से चार चरणों में मतदान कराया जा सकता है। इधर पंचायती राज मंत्री सम्राट चौधरी ने बताया कि पंद्रह जून से पहले तक अगर चुनाव की प्रक्रिया शुरू हो जाएगी तो अन्य विकल्पों की जरूरत नहीं पड़ेगी। अधिसूचना जारी होने के साथ ही निर्वाचन संस्थाओं के पास अधिकार भी रहते हैं। EVM मॉडल के मुद्दे पर दिल्ली में भारत निर्वाचन आयोग के साथ दो दिनों तक राज्य निर्वाचन आयोग की बैठक के बाद अब पटना में कोरोना काल में सुरक्षित पंचायत चुनाव की प्रक्रिया एवं तैयारियों पर विमर्श जारी है। आयोग के स्तर पर EVM की जरूरत का आकलन किया जा रहा है। दूसरे राज्यों से भी EVM मंगाने की प्रक्रिया चल रही है। बिहार में एक साथ छह पदों के लिए मतदान होने हैं। दोनों आयोगों की बैठक के बाद इतना साफ है कि चुनाव में मल्टी पोस्ट EVM का इस्तेमाल नहीं होने जा रहा है। ऐसे में करीब ढाई लाख से अधिक पदों पर मतदान के लिए सात से आठ lakh single post control unit और बैलेट यूनिट की जरूरत पड़ेगी। प्रत्येक बूथ पर अलग अलग छह पदों के लिए कंट्रोल यूनिट और बैलेट बॉक्स चाहिए। सूचना है कि भारत निर्वाचन आयोग की अधिकतम ढाई से तीन लाख EVM उपलब्ध करा सकता है। ऐसी स्थिति में तीन से चार चरणों में चुनाव कराने की तैयारी की जा रही है। बिहार पंचायत चुनाव में EVM से मतदान करवाने का रास्ता साफ होने के बाद से अब निर्वाचन आयोग ने EVMmachine उपलब्ध कराने की कार्रवाई शुरू कर दी है। सभी जिला पदाधिकारी सह जिला निर्वाचन पदाधिकारी को M2EVM के मंगवाने, रखने और सुरक्षा व्यवस्था के लिए निर्देश जारी कर दिया गया है। M2EVM के निर्माता ECIL और BEL कंपनियों से भी फिजिकल वेरिफिकेशन सहित अन्य कार्रवाइयों का अनुरोध किया गया है। राज्य निर्वाचन आयोग पंचायत चुनाव की तैयारियों में पूरी तरह से जुटा हुआ है। पंचायत चुनाव को लेकर संबंधित निर्वाची पदाधिकारी और सहायक निर्वाची पदाधिकारी को video conferencing के माध्यम से प्रशिक्षण दिया जाएगा। राज्य निर्वाचन आयोग ने प्रमंडल के अनुसार प्रशिक्षण तिथि और समय की घोषणा कर दी है। प्रशिक्षण की शुरुआत 22 अप्रैल से होगी। यह प्रशिक्षण सुबह 11 बजे से लेकर दोपहर के 1 बजे तक चलेगी।
इस दिन पटना, सारण और कोसी प्रमंडल के निर्वाची और सहायक निर्वाची पदाधिकारियों को प्रशिक्षण दिया जाएगा। वहीं 23 अप्रैल को तिरहुत, दरभंगा और पूर्णिया प्रमंडल के पदाधिकारियों को प्रशिक्षण दिया जाएगा। वहीं 24 अप्रैल को मगध, मुंगेर और भागलपुर प्रमंडलों के पदाधिकारियों को प्रशिक्षण दिया जाएगा। ऐसे में अब पंचायत चुनाव को लेकर मतदाता से लेकर जनप्रतिनिधि यही कह रहे हैं कि पंचायत चुनाव की तारीखों की घोषणा कब होगी। पंचायत चुनाव से जुड़ी हुई और भी ऐसे ही खबरों के लिए बने रहें Bihari news के साथ। मुझे दीजिए इजाज़त, धन्यवाद।